आप सभी का वेलकम करता हूं आपके चैनल jha maths magic पे, जहां रखते हैं हम आपको प्रोसेस सलेक्शन तक पूरा अपडेट और देते हैं रियल और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। तो Bihar SSC ने एक नोटिस जारी किया है और उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए नोटिस है जिन्होंने Stenographer जिन्होंने Stenographer Instructor का एग्ज़ाम दिया था और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का वेट कर रहे हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का एक डेट आया था और किसी कारणवश उसे स्थगित कर दिया गया था। अब नया डेट आ चुका है जिस डेट को आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना है। जी हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा। देखिए क्या है, आवश्यक सूचना जो है एक चार दो हज़ार चौबीस के माध्यम से सूचित किया गया था कि विज्ञापन संख्या दिस दिस पर अंशपालिक आशुलिपिक अनुदेशक परीक्षा 2023 की व्यवहारिक जांच परीक्षा में अर्हता के आधार पर तीन चार दो हज़ार चौबीस एवं चार चार दो हज़ार चौबीस को प्रमाण पत्रों की समीक्षा हेतु निर्धारित कार्यक्रम अपरिहार्य कारणों से स्थगित की गई थी। सभी संबंधित दो सौ इकहत्तर इकहत्तर अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके प्रमाण पत्र की समीक्षा स्क्रूटनी पच्चीस छः दो हज़ार चौबीस मंगलवार एवं छब्बीस छः दो हज़ार चौबीस बुधवार को आयोग के कार्यालय में निर्धारित की गई है। और ये डेट दे दिया गया, ये रोल नंबर दिया गया, देख लीजिए डेट पच्चीस छः दो हज़ार चौबीस को जितना भी यहाँ पे रोल नंबर दिख रहा है आपको, उनको टाइम दस बजे है लेकिन आपको नौ बजे ही जाना है। डेट वाइज दे दिया है, छब्बीस तारीख को भी देख सकते हैं। ये पूरा का पूरा डेट है जिस पे आपको जो है ना, अगर आपका टाइम दो बजे दिया है तो एक बजे ही जाना है। और जितने भी आपके जो है ना सर्टिफिकेट है, डॉक्यूमेंट है, वो सब लेके आपको वहाँ पे उपलब्ध होना है। इसमें दो अलग-अलग फॉर्म भी दिया है, दोनों डाउनलोड करके हम दिखा देते हैं, जो कि आपको डाउनलोड करके भर के ले जाना है। और यहाँ पे देख लीजिए इंस्ट्रक्शन दे दिया गया है कि प्रमाण पत्रों की समीक्षा में जो है ना अभ्यर्थियों को सर्वप्रथम बायोमेट्रिक या आइरिस मिलान लिखित एवं व्यवहारिक जांच परीक्षा के लिए biometric iris data से किया जाएगा। उक्त मिलान में सही पाए जाने के उपरांत ही अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की स्क्रूटनी की जाएगी। बायोमेट्रिक या आइरिस मिलान में किसी भी तरह का अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो विरुद्ध के विरुद्ध जो है ना समस्त यथोचित कार्रवाई की जाएगी आयोग के द्वारा। तो ये प्रपत्र दो आयोग के निर्धारित विविध प्रपत्र एवं वन एवं प्रपत्र अट्ठारह बी आयोग के वेबसाइट पर प्रदर्शित है, जिसे आपको डाउनलोड कर लेना है, डाउनलोड करके उसको भर लेना है। अब प्रमाण पत्र में क्या क्या चाहिए, तो पूर्ण रूप से भरा हुआ निर्धारित स्थान पे सिग्नेचर्स चिपका हुआ फोटो युक्त प्रमाण पत्र एक पे जो है ना फोटो भी चिपकाना होगा, जो कि इस यहीं से डाउनलोड करना है, वेबसाइट से ही आपको डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा लिखित परीक्षा का व्यवहारिक परीक्षा हेतु निर्गत प्रवेश पत्र, मैट्रिक अथवा समकक्ष उत्तीर्णता का मूल अंक एवं प्रमाण पत्र, इंटरमीडिएट समकक्ष का मूल अंक एवं प्रमाण पत्र। इसके बाद जो है ना तकनीकी योग्यता जो रखते हैं आशु लेखन एवं कंप्यूटर से, वो होना चाहिए, कंप्यूटर कोर्स संबंधित प्रमाण पत्र होना चाहिए। इसके बाद आपका जाति संबंधित प्रमाण पत्र होना चाहिए, चाहे आप जिस कैटेगरी से हैं, ई डब्ल्यू एस से हैं तो वो होना चाहिए, पिछड़ा पिछड़ा वर्ग से हैं तो वो होना चाहिए, स्वतंत्रता सेनानी से है तो ये होना चाहिए। सब डॉक्यूमेंट लेके, ठीक है ना, आ, कि मूल एवं तीन सेट से सौ अभिप्रमाणित सेल्फ अटेस्टेड छायाप्रति के साथ आपको वहाँ पे पहुँचना है। ठीक है, तो अगर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का वेट कर रहे थे तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। जो डेट दिया गया है, अपना रोल नंबर देखिए कितने बजे से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो करिए। अगर आपको लगता है कि कोई आपके चाहने वाले हैं जिनका ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है तो वीडियो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, उनको बता दीजिएगा। यहाँ पे डेट बता दिया गया है कि आपको जो है नौ बजे ही पहुँचना होगा, जिनका दस बजे से है और जिनका दो बजे से है वो एक बजे ही वहाँ उपस्थित हो जाएंगे। ठीक है, अगर आप वहाँ पर उपस्थित नहीं होते हैं और स्क्रूटनी नहीं होता है तो दोबारा मौका आपको नहीं दिया जाएगा। तो ये पूरा का पूरा जो है नोटिस निकल के सामने अभी आया है और हम आपको दोनों प्रपत्र जो है इसका फॉर्म जो है वो दिखा देते हैं। जो दोनों फॉर्म आपको डाउनलोड करना है और उसको भर के आपको ले जाना है। तो ये दोनों फॉर्म आयोग के वेबसाइट से ही डाउनलोड होगा और इसी लिंक से डाउनलोड होगा जिसे हम ये नोटिस आपको दिखा रहे हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, क्योंकि हम रखेंगे आपको प्रोसेस सलेक्शन तक पूरा अपडेट और देते रहेंगे रियल और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, चाहे वो सरकारी नौकरी हो, प्राइवेट नौकरी हो या आपकी तैयारी हो, उसमें भी आपको हेल्प करेंगे। तो आइए डाउनलोड करते हैं इसका फॉर्म, एक बार डाउनलोड करके आपको दिखा देते हैं कैसा है फॉर्म, किस तरह का है फॉर्म। वो फॉर्म आपको यहाँ से मिल जाएगा। इसको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करिएगा, जब ये नोटिस जो दिख रहा है इसमें देखिए प्रपत्र फर्स्ट एंड फॉर्म ये, तो पहले फर्स्ट को देख लेते हैं, इसको डाउनलोड कर लेते हैं। और डाउनलोड करने के बाद ये आपको भर के, अच्छे से भर के, ठीक है ना, अब उसको लेके जाना पड़ेगा, या आप लेके जाइए वहाँ भर लीजिएगा। और दोनों फॉर्म जो है ना उस पर आपको कर लेना है। तो देखिए पहला प्रपत्र जो दिया हुआ है ये रहा, ठीक है। इसमें जितना भी है प्रमाण पत्र में समीक्षा की तिथि, जिस दिन डेट होगा, अनुक्रमांक, अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, गृह जिला, राज्य, मोबाइल नंबर, फोटो यहाँ पे चिपकाना होगा, सब मतलब हर एक चीज़ आपको भरना होगा। जब जाति प्रमाण पत्र है या ई डब्ल्यू एस है तो कब का है, ई डब्ल्यू एस संख्या क्या है, एवरीथिंग सब कुछ इसको अच्छे से भरना है, क्योंकि वहाँ पे मिलान किया जाएगा। और इसको करने के बाद दूसरा फॉर्म जो है वो भी आपको डाउनलोड कर लेना है, जिसमें डिक्लेरेशन है सिर्फ, तो वो भी डाउनलोड कर लेना है। ये उसको भी डाउनलोड करके देख लेते हैं क्या दिया गया है उसमें। ये देखिए, तो ये देखिए फॉर्म अट्ठारह बी जो दिया गया है ये आ, आपको इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ सिग्नेचर ही करना होगा, इसमें डिटेल कुछ भी नहीं है, थोड़ा सा आपको भरना होगा, डिक्लेरेशन कह सकते हैं इसको। और क्या है आइए एक बार देख लेते हैं। चलिए तो देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, आधिकारिक घोषणा पत्र का है ये, आवेदक द्वारा दी जाने वाला शपथ पत्र है, ठीक है। तो इस पूरे को भर लेना है, साइन कर लेना है, साइन करके ये दोनों दोनों अप, लेके आपको जाना होगा। साथ में जितने भी आपके शैक्षणिक प्रमाण पत्र हैं या टेक्निकल है जो भी है वो सब लेके आपको जाना है, अपने डेट के अकॉर्डिंग जाना है। तो चलिए बेस्ट ऑफ लक एवरीबॉडी जो भी जा रहे हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। Thank you for watching Jha maths magic. Channel पे बने रहिएगा, हम रखेंगे आपको प्रोसेस सलेक्शन तक पूरा अपडेट और देते रहेंगे रियल और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, ताकि एक एक इन्फॉर्मेशन आपको टाइम पे मिलता रहे और आपका सिलेक्शन पक्का हो। Thank you everybody.